नमस्कार, आप देख रहे हैं MP News और मैं हूँ आपके साथ साक्षी जैन। MP News के इस खास प्रोग्राम News Room में आप सभी का स्वागत है, जिसमें आज हम बात करेंगे मध्य प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों की। चलिए शुरुआत करते हैं। मध्य प्रदेश में इन दिनों भीषण गर्मी का दौर देखने को मिल रहा है, जिसका असर अब यातायात पर भी नजर आने लगा है। जी हाँ, आपको बता दें कि इसके कारण भीषण गर्मी में यात्रियों को भी लगातार ही परेशान होना पड़ रहा है। इसी बीच एयर इंडिया की दिल्ली उड़ान साढ़े पांच घंटे जो है वो लेट होने से यात्री, यात्रियों की काफी मुश्किलें जो है वो बढ़ गई, जिसके कारण यात्रियों ने नाराजगी भी जताई है। दरअसल भीषण गर्मी का असर हवाई यातायात पर पड़ रहा है, जिसके कारण एयर इंडिया की दोपहर की दिल्ली उड़ान साढ़े पांच घंटे जो है वो लेट रही और रात को भोपाल पहुँची, जिसके कारण भोपाल के राजा भोज एयरपोर्ट पर यात्रियों को साढ़े पांच घंटे भीषण गर्मी में इंतजार करना पड़ा। यात्री काफी परेशान दिखाई दिए। आगे बढ़ते हैं और बता दें कि मध्य प्रदेश में भीषण गर्मी का सितम जारी है। हालाँकि तापमान में मामूली गिरावट जो है वो भी दर्ज की गई है। गिरावट के बाद भी गर्मी के तीखे तेवर जो है वो बरकरार हैं। वहीं बता दें कि इसी बीच मानसून को लेकर एक बड़ा अपडेट भी आया है। मौसम विभाग ने 15 जून तक एमपी में मानसून आने की संभावनाएँ जताई है। मौसम विभाग के मुताबिक मानसून की शुरुआत जो है वो एमपी में 15 जून से होने की संभावनाएँ हैं। आईएमडी के अनुसार केरल में मानसून 31 मई के आसपास आ जाएगा। वहीं एमपी में मानसून जो है वो 15 जून से पहुँचने की उम्मीद जो है वो मौसम विभाग ने जताई है। वहीं एमपी में मानसून की शुरुआत की आधिकारिक तारीख जो है वो 15 जून है, जबकि भोपाल में 18 जून को होगी। 28 मई से 3 जून के बीच भारी बारिश जो है उसकी शुरुआत भी हो सकती है। ऐसे में प्रदेश में आने वाले दिनों में गर्मी से कुछ थोड़ी राहत भी मिल सकती है, लेकिन पूरी राहत मानसून के आने के बाद ही मिल पाएगी। आगे बढ़ते हैं और बता दें कि देश में छह, देश भर में छह चरणों के मतदान के बाद लोकसभा चुनाव जो है वो अपने आखिरी दौरे पर पहुँच चुका है। 18वीं लोकसभा के लिए अंतिम चरण का मत-, मतदान जो है वो 1 जून को होने वाला है और उसके बाद 4 जून को पूरे देश भर के जो नतीजे हैं, परिणाम है वो सामने आ जाएँगे। मध्य प्रदेश में भी पूरी 29 सीटों पर मतदान जो है वो 4 चरणों में संपन्न हो चुके हैं, जिसके नतीजे 4 जून को सामने आ जाएँगे। तो वहीं बीजेपी और कांग्रेस जो है दोनों ही पार्टियाँ अपनी-अपनी बड़ी जीत का दावा भी ठोक रही है। वहीं बीजेपी ने जश्न की तैयारी भी शुरू कर दी है। मध्य प्रदेश में बीजेपी कार्यालय भोपाल से जिला कार्यालयों को जश्न मनाने के निर्देश जो हैं वो दिए गए हैं। 4 जून को बीजेपी के हर कार्यालय में जश्न मनाया जाएगा, जिसकी तैयारी हर बीजेपी कार्यकर्ता जो है उस-, उन्होंने शुरू कर दी है। बीजेपी मीडिया प्रभारी आशीष अग्रवाल का कहना है कि जीत प्रचंड तो जश्न भी प्रचंड होगा। चार जून को हर कार्यालय में जश्न मनाया जाएगा। आगे बढ़ते और बता दें कि किसानों के लिए एक अच्छी खबर सामने आ रही है। मध्य प्रदेश में अब किसानों को सरकारी अनुदान के लिए अब भटकना नहीं पड़ेगा। उन्हें ई रूपी की सुविधा दी जाएगी। इसके माध्यम से उन्हें अनुदान राशि भी किसानों को मिलेगी। वहीं अनुदान वाली योजनाओं से बीज, खाद या फिर उपकरण खरीदने के लिए किसान के नाम से ही ई रूपी जो है वो जारी होगा, जिसके चलते जब भी किसान बीज या खाद लेने जाएगा तो सहकारी समिति या फिर अधिकृत विक्रेता को ई रूपी वाउचर बताएगा। बीज खरीदने पर तत्काल विक्रेता के खाते में अनुदान राशि जो है वो पहुंच जाएगी। दरअसल आपको बता दें कि इसे स्कैन करने पर किसान के मोबाइल पर वन टाइम पासवर्ड जो है यानी ओटीपी आ जाएगा। इसके माध्यम से विक्रेता के खाते में राशि का भुगतान हो जाएगा। इस व्यवस्था का लाभ उन्हें ही मिलेगा जिस किसान के किसान के नाम पर अनुदान की जो राशि है वो स्वीकृत हुई है। ऐसे में अब किसान के नाम से अन्य कोई भी फायदा, अन्य कोई भी जो इंसान है वो नहीं उठा पाएगा, जिसके चलते गड़बड़ी की संभावना भी अब खत्म हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं और आपको बता दें कि गर्मी के मौसम में कई पशु पशु पक्षी जो है वो प्यास और हीट स्ट्रोक का शिकार होकर अपना जीवन गंवा देते हैं। पूरे देश समेत मध्य प्रदेश में भी इस साल भीषण गर्मी पड़ रही है। कई जिलों में हीट वेव को लेकर तो है अलर्ट भी जारी किया गया है। इसी कड़ी में प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भोपाल स्थित स्मार्ट पार्क में पक्षियों के लिए पानी का इंतजाम किया और लोगों से इस पुण्य काम में सहभागी बनने की भी उन्होंने अपील की है। तो यह थी आज की दिन भर की महत्वपूर्ण अपडेट्स। और भी अपडेट्स के लिए आप बने रहिए MP News के साथ। नमस्कार।
एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।